पंडित जी प्रणाम बोला जाए इसमें कोई बुराई नहीं।
जी।
सभी जातियों का सम्मान होना चाहिए, सभी जातियों का संतुलन होना चाहिए, सभी जातियों का शासन, सत्ता और राजनीति में प्रतिनिधित्व होना चाहिए पर्याप्त।
बिल्कुल।
यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं, मैं इसके विरुद्ध नहीं हूं। बिना प्रतिनिधित्व के सभी वर्ग और जातियों के आप एक सामाजिक संतुलन वाली राजनीति कर ही नहीं सकते। लेकिन आपत्ति यहां पर इसलिए है कि पंडित जी प्रणाम का नारा जो है वो बिकरू से क्यों उपजा?
बिल्कुल।
बिकरू से पहले उपजता तब ठीक था। क्या उसके लिए बिकरू को आधार बनाना जरूरी है? यह थोड़ा गड़बड़ है। तब तक आप शायद इस डिलेमा में थे, इस विभ्रम में थे विपक्षी दल कि ब्राह्मणों पर डोरे डालें कि ना डालें, डालें कि ना डालें, कुछ हासिल होगा कि मेहनत बेकार जाएगी। बिकरू हुआ तो आपको लगा ना ना यही है राइट टाइम बेबी, अब चलो इसी समय डोरा नहीं पूरा जाल डाल दो। जितिन प्रसाद जी ब्राह्मण चेतना के लिए यत्र तत्र सर्वत्र सभाएं करने लगे इस कोरोना काल में, ऑनलाइन है लेकिन कर रहे हैं मेहनत, और ताल ठोक के कह रहे हैं कि भाई समाज का दुख मैं नहीं सुनूंगा तो कौन सुनेगा। बहन जी ने बसपा में जो ऊंची जाति के लोग जोड़े थे उनको मूल संगठन में महत्वपूर्ण नहीं रखा कभी। उनको एक भाईचारा नाम की एक कमेटी बना दी, वो थोड़ी ठंडी ठंडी कमेटी थी, कभी उठती थी कभी बैठती थी। बोले इन सबको इसमें ट्रांसफर कर दो, इसमें जमा कर दो और कह दो भाई आप लोग भाईचारा बढ़ाओ। वो भी जानते थे कि जब कुछ हाथ में नहीं तो क्या भाईचारा बढ़ाएंगे। प्रणाम तो सत्ता पावर को है, शक्ति को है बहन जी ने भी आप बिकरू इफेक्ट के चलते वो भाईचारा कमेटी भंग की और बोले भाईचारा वाले जितने भाई लोग हैं उन सबको मूल संगठन में लाओ और प्रभावशाली भूमिकाएं दो, जिसमें अधिकांश ब्राह्मण है और ठाकुर हैं।
जी।
अब अखिलेश जी की पार्टी ने सोचा कि भाई हम कैसे पीछे रह जाए। उन्होंने मनोज पांडे की सदारत में चलने वाली प्रबुद्ध सभा को आज आगे किया। मनोज पांडे उनके समय में मंत्री थे जब अखिलेश जी चीफ मिनिस्टर थे, और उन्होंने कहा कि भाई हम भगवान परशुराम की और शहीद मंगल पांडे की प्रतिमा हर शहर में लगाएंगे, लोकल लो बात। अब वो बहन जी से भी आगे निकल गए। बहन जी तो भाईचारा तक ही रही, उन्होंने कहा हर शहर में भगवान परशुराम की मूर्ति और शहीद मंगल पांडे की मूर्ति।
भाई मंगल पांडे की मूर्ति लगाओ अच्छी बात, परशुराम, भगवान परशुराम की लगाओ वो भी अच्छी बात, लेकिन अगर शहीदों की ही मूर्ति लगानी है तो बिस्मिल की, सुखदेव की, राजगुरु की, भगत सिंह की, चंद्रशेखर आजाद की भी लगा दो।
बिल्कुल।
लेकिन फिर हम अपने मूल प्रश्न पर आते हैं कि ये सारा ब्रह्म ज्ञान, ये सारा तत्व ज्ञान, ये सारा बोधत्व बिकरू के बाद क्यों? अच्छा चलिए, अब आ ही गया, कोई हमारे कहने से तो रुकेगा नहीं ज्ञान जो आ गया। जब आ ही गया तो आज इसकी जरा पड़ताल कर लें कि ऐसी तात्कालिक घटनाओं से के बाद अचानक से 360 डिग्री पर घूमने वाले राजनीति और राजन सामाजिक समीकरण क्या चुनाव में वास्तव में लाभ की गारंटी होते हैं? बड़ा सवाल यह है। अगर लाभ की गारंटी होते हैं तो राजनीति तो लाभ के लिए है, और अगर नहीं होते हैं तो फिर दांव फेल हो जाएगा।